राजस्थान की रजत बूंदें इस चैप्टर में लेखक राजस्थान की रेतीली भूमि में कुएँ का वर्णन करता है। कुएँ किससे कहते हैं? एक छोटा कुआँ की तरह का होता है। उस कुएँ को खोदने के लिए चेलवांजी कार्य कर रहा है। चेलवांजी होता है जो तिजारे का कार्य करते हैं, उसे चेलवांजी बोला जाता है। विशेषकर ये कुइयाँ बनाने का कार्य करते हैं और वह बसौली से खुदाई कर रहा है। मिट्टी खोज खोदने का एक यंत्र होता है बसौली, उससे खुदाई कर रहा है। जहाँ वह कुएँ बना रहा है उसमें भीतर बहुत गर्मी है, उसके अंदर भयंकर गर्मी है और उस गर्मी को कम करने के लिए बाहर खड़े लोग बीच-बीच में मुट्ठी भर के रेत बहुत ज़ोर से नीचे फेंकते हैं। इससे ताज़ी हवा अंदर चली जाती है और गहराई में जमा दम घोटू गर्म हवा बाहर निकल जाती है। इससे चेलवांजी की जान बचाने में यह कार्य करता है। चेलवांजी सिर पर कांसे, पीतल या किसी अन्य धातु का टॉप पहनते हैं ताकि उनको चोट ना लगे, ऊपर से मिट्टी आदि गिर करके उनके सिर में कोई चोट ना लगे। थोड़ी खुदाई होने पर इकट्ठा किया हुआ मलबा बाल्टी के जरिए बाहर निकाल दिया जाता है। जो कचरा निकलता है, पत्थर, मिट्टी, मलबा, उसे बाहर निकाल देते हैं थोड़ी सी खुदाई के बाद। चेलवांजी कुएं की खुदाई और चिनाई करने वाले प्रशिक्षित लोग होते हैं। इन्हें प्रशिक्षण दिया जाता है, एक दूसरे से देखकर वो कुएं बनाना सीखते हैं। कुएं जो होती है वो कुएं से छोटी होती है, परंतु गहराई इसकी कम नहीं होती है। आकार इसका छोटा होता है लेकिन गहराई तो लगभग कुएं के बराबर ही होती है। कुएं में न सतह पर बहने वाला पानी आता है और ना ही भूजल, यानी कि भूमि का पानी भी नहीं आता है और जो भूमि के ऊपर पानी बहता है वह नहीं आता है। मरुभूमि में रेत बहुत ज़्यादा पाई जाती है, जैसा कि आप सभी को पता है। मरुस्थल में, रेगिस्तान में मिट्टी होती है, रेत होती है। यहाँ वर्षा का पानी जल्दी से भूमि में चला जाता है और रेत की सतह से 10-15 हाथ से 50-60 हाथ नीचे खड़िया पत्थर की पट्टी होती है। खड़िया पत्थर होता है चूना पत्थर की तरह का, उसकी एक पट्टी होती है यानी परत होती है। इस पट्टी से मिट्टी के परिवर्तन का पता चलता है। कुओं का पानी इस क्षेत्र में खारा होता है। पीने के पानी के लिए यहाँ पर कुएं बनाई जाती है। पट्टी का तभी पता चलता है जहाँ बरसात का पानी एकदम से मिट्टी में ना जाए। यह पट्टी वर्षा के पानी और गहरे खारे भूजल को मिलाने से रोकती है। अतः बरसात का पानी रेत में नमी की तरह फैल जाता है, तो रेत के कण अलग होते हैं, वे चिपकते नहीं हैं। पानी गिरने पर कण भारी हो जाते हैं परंतु अपनी जगह नहीं छोड़ते हैं।
इस कारण मरुभूमि पर धरती में दरारें नहीं पड़ती और वर्षा का भीतर समाया जल अंदर ही रह जाता है और यह नमी बूंद बूंद करके कुएँ में जमा हो जाती है। अगर इस बात को आप समझने की कोशिश करिए कि जो पानी है वो कुएँ में चला जाता है। Rajasthan में पानी को तीन रूपों में बांटा जाता है। बहुत ही परीक्षा उपयोगी जानकारी मैं आपको बता रही हूँ। पालर पानी यानी सीधे बरसात से हमें जो पानी मिल रहा है उसे क्या कहते हैं? पालर पानी कहते हैं और ये धरातल पर बहता है, यानी ज़मीन के ऊपर ऊपर बहता है। दूसरा तरह का जो पानी होता है वो होता है पाताल पानी, जो कुओं में से निकाला जाता है, यानी पाताल में से निकाला जाता है। तीसरा होता है रेजानी पानी, और यह धरातल से नीचे उतरा लेकिन पाताल में नहीं मिल पाया, यानी बीच की जो चीज़ होती है उसे क्या कहते हैं? रेजानी पानी कहते हैं। ना तो धरती के ऊपर का पानी, ना ही ज़मीन के नीचे का पानी, बल्कि दोनों के बीच में जो पानी होता है वह होता है रेजानी पानी। वर्षा की मात्रा रेजा शब्द से मापी जाती है। रेजा क्या है? वर्षा की मात्रा से मापी जाती है। जो धरती में जितनी वर्षा गई है उसको नापता है रेजा। यह रेजानी पानी खड़िया पट्टी के कारण पाताली पानी से अलग रह जाता है, अन्यथा यह खारा हो जाता है। और इस विशेष रेजानी पानी को ही अपने भीतर समेट लेती है यह कुईं, जो पीने के काम में ली जाती है Rajasthan के लोगों के द्वारा। तो यह चार पाँच हाथ के व्यास की होती है और तीस से साठ पैंसठ हाथ की गहराई इसकी होती है। कुएँ का मेन जो पार्ट होता है वो होती है इसकी चिनाई, और अगर चिनाई करते वक्त चूक हो गई तो निश्चित रूप से चेजारों के प्राण वो ले सकती है। हर दिन खुदाई से निकले हुए मलबे को बाहर निकाल करके काम की चिनाई की जाती है। कुएँ की चिनाई ईंट या रस्से से की जाती है। कुएँ खोदने के साथ साथ खींप एक घास होती है, एक तरह की घास होती है जो काफ़ी मजबूत घास होती है, उसका एक मोटा रस्सा तैयार करते हैं। पहले उसे बुन करके उसे आपस में बांध करके खींप का रस्सा तैयार किया जाता है और फिर इसे हर रोज कुएँ के तल पर दीवार के साथ सटा करके गोल रूप में बिछाया जाता है। इस तरह हर घेरे में कुएँ बनती चली जाती है, अन्यथा मिट्टी खिसकने वाली होती है, बालुई मिट्टी जो होती है, तो उसको समाने के लिए इस रस्से का प्रयोग किया जाता है ताकि दुर्घटना ना हो। लगभग पाँच हाथ के व्यास की कुई में रस्से की एक कुंडली का सिर्फ एक घेरा बनाने के लिए पंद्रह हाथ लंबा रस्सा चाहिए। इस तरह करीब चार हजार हाथ लंबे रस्से की हमें ज़रूरत होती है। पत्थर या खींप ना मिलने पर चिनाई का कार्य लकड़ी के लंबे लट्ठों से भी कर दिया जाता है। ये लट्ठे अरणी, बण, बावड़, कुंबट आदि के पेड़ों की मोटी टहनियों से बनाए जाते हैं। ये वाले ये वाले जो वृक्ष बताए हैं ये Rajasthan में पाए जाते हैं।
ये नीचे से ऊपर की ओर एक दूसरे में फंसाकर सीधे खड़े कर दिए जाते हैं। फिर इन्हें खींप की रस्सी से बांध दिया जाता है। खड़िया पत्थर की पट्टी आते ही काम समाप्त हो जाता है, यानी जहाँ पर भी आपको खड़िया पत्थर मिल गया वहीं पर कुई बनाना बंद हो जाता है और कुई की सफलता का उत्सव मनाया जाता है, यानी कि अब पानी इसमें आने लग जाता है। पहले काम पूरा होने पर विशेष भोजन भी होता था, भोज दिया जाता था, पार्टी भी दी जाती थी और चिजारों को तरह तरह की भेंट, वर्ष भर के तीज त्योहारों पर भेंट देना, फसल में हिस्सा आदि दिया जाता था। लेकिन आजकल तो केवल मजदूरी दी जाती है। आजकल पहले वाली प्रथा खत्म हो गई है और केवल उन्हें मजदूरी दी जाती है। जैसलमेर में पालीवाल ब्राह्मण व मेघवाल गृहस्थी स्वयं खुद ही कुइयाँ बनाते थे। कुएं का मुंह छोटा रखा जाता है, उसका कई सारे कारण होते हैं कि पहला, रेत में जमा पानी से बूंदें धीरे धीरे रिसती हैं, मुंह बड़ा होने पर कम पानी अधिक फैल जाता है, इसलिए उसे निकाला नहीं जा सकता, तो कुएं का मुंह छोटा रखा जाता है। छोटे व्यास की कुएं में पानी दो चार हाथ की ऊंचाई ले लेता है। पानी निकालने के लिए छोटी चरस का प्रयोग किया जाता है। दूसरे छोटे मुंह को ढकना भी सरल है, अन्यथा पीने का पानी खत्म हो जाता है, खराब हो जाता है। और बड़े मुंह की कुई यदि हम रखेंगे तो भाप बन करके पानी उड़ जाएगा, इसलिए छोटी कुई बनाई जाती है। कुइयों के ढक्कनों पर ताले भी लगने लगे हैं। यदि कुई गहरी हो तो पानी खींचने की सुविधा के लिए उसके ऊपर घिरनी या चक्री भी लगाई जाती है, जिसे पुली बोलते हैं। और यह है घरेड़ी, चरखी, फरेड़ी, इसके कई सारे नाम होते हैं। वहाँ की अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग नाम होते हैं। खड़िया पत्थर की पट्टी एक बड़े क्षेत्र में से गुजरती है, इस कारण कुई लगभग हर घर में यहाँ पर मिल जाती है। सबकी निजी संपत्ति होते हुए भी यह सार्वजनिक संपत्ति मानी जाती है। इन पर ग्राम पंचायतों का नियंत्रण रहता है। किसी नई कुई के लिए स्वीकृति कम ही दी जाती है, क्योंकि इससे पानी जो है उतना ही आएगा, भूमि के नीचे की नमी का अधिक विभाजन हो जाएगा तो पानी बढ़ जाएगा और कुएं में पानी खत्म हो जाएगा। इसलिए नई कुएं बनाने से पहले स्वीकृति नहीं दी जाती है। राजस्थान में हर जगह रेत के नीचे खड़िया पत्थर नहीं है, इसीलिए यह पट्टी चूरू, बीकानेर, जैसलमेर आदि क्षेत्रों में यदि आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको कुइयाँ बहुत देखने में आ जाएंगी। झुंझुनू जिले के गांव में भी कुछ मिल सकती हैं। यही कारण है कि इस क्षेत्र के गांव में लगभग हर घर में एक कुईं यानी छोटा कुएं का रूप पाया जाता है, जो कुआं नहीं होता है लेकिन उसका प्रतिरूप होता है, उसके जैसा दिखाई देता है और वैसा ही कार्य भी करता है।